हेलो दोस्तों स्वागत आपका सिविल इंजिन डिजान में आज हम इस वीडियो में लेकर आए आपके लिए 28 इंटू 65 विट का प्लान यह प्लान आप देख सकते हो इसमें complete प्लान है और इसको किस तरीके से हमने बनाया है चलिए शुरू करते हैं इस ब्यूडियो को और अंद तक इसमें बने रहना ठीक है इसको सुरू करते हैं सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे हमने एक planning कर लिए इस planning को देखते हुए हम इसमें ढोर, विंडो, और साइज कारेंगे, चलिए, तो सबसे पहले हम देखते हैं 28 feet, और यहां से देखते हैं, यहां से आप इसका मार कर सकते हो, 65 feet, ठीक है, अब यहां से देख सकते, यह हम यहां से starτο करते हैं, तो इसका man gate, हम 8 feet का मेंगेट, के यहां से 8- Então the Man gate यह हमारा मैं मैंगेट हो गया है और यह द यहां से आम ने माड किया है डारेक्शन मैं यह हमारा साथ है इदर यह नौर्थ ईस्ट एंडवेस्ट पर तो अब फसके हमारा यह ड्रोउग रॉन मैं रॉम करते हैं ठीक है यहां से एगा यह क इसका साइजिस देखते हैं कितने चुनल क Bjork आप डाइमेंशन वह जाओगे डाइमेंशन यहां से लीनियल हो गए और इसकी बाद दामेंशन साशड मों यहां से यहां तक का डाइमेंशन दे सकते आप इस तरीके से ठ intrinsically को अब देख सकते हैं इसमें हमारे रॉटर नो न तो 10 इन टू 14 फेट सीझ एब बात करते है इसका साज है हमारा 8 पिट इंटु 11 है जो कि 8 पिट इंटु 11 है ठीक है यह डिलेट कर देंगे अब चलते हम लॉबी की तरफ यह हमारी लॉबी हो गई जो कि इसका साज हमारा यहां से आप चेक कर सकते कितना साज है 14 इंट 9 यहां से यहां तक है 19 तेन वहलब यह जो साज है हमारा यहां से लेके यहां तक है 16 एंटु 3 है ठीक है यह लॉबी का साज हो गया यह हमारा मंदिर है आप यह मंदिर का साज देख सकते हो ठीक साथ मांच ठीक है यह से हमारा टेम्पल हो गया और लॉबी से अटेच हमारा बात्रूम है जो कि आप देख सकते हैं इसमें लॉबी से अटेच बात्रूम है ठीक है इसके साइज ही सम देखते हैं कितने हैं 5 x 5, ठीक है यहां से एंटर करेंगे, पांच फिट, एंट्व पांच फिट इनट्व पांच फिट कई लोगे जैंट दोस्तों अंतर तक इस विडियो बने रहे ड्रों किले हैं कि यह हमारा बेडरूम है यह बेडरूम , इनके साइज्ट यह बेडरूम साइज हो गए ठीक , 2,1ft 14 फिट & 24 फिट & 14 फिट Doch into 12 into 3 इंच ठीक है कि यह लाष्ट कामएरा जो बेडरूम है वह बेडरूम वह ऑशाज इसकती है आप 10 10 फिट 4 इंच इंटू नौ फिट नौ इंच का ठीक है अन्द तक इस वीडियो बने रहना हमारे टोटल इसमें रूम है एक दो तीन चार रूम है एक ड्राइव रूम तीन बैडरूम ओके चलिए कोड़ यार्ड में कोड़ यार्ड आप देख सकते हैं दस इंटू साड़े चार इंच इंटू नौ फिट नौ इंच ओके यह हमारा टोइलेट होगा Atax bedroom से और यह हमारा WC toilet seat इस तरीकी से इसे डेकोरेट कर सकते हैं इसका साज इसे पाँच फुट इंटू तीन फुट छेंच और 5.5 साथेंच ओके यह हमारा पॉर्चेरिया चलो डेकोरेट करते हैं क्या साज है क्या नहीं है इसमें पहले से डाइमेंशन देखते हैं हम इसकी यह साज है हमारा यहां से आउटर वॉल तक हमारा साज लेंगे आठ पिट शह इंच माना जाएगा ठीक है अब हम बात करते हैं प्रेंट व्यू की कितना साज है इसका यहां से लेकि यहां तक आप साज मार्श कर सकते हैं कि 7 फिट और यहां की वॉल प्रोजेक्शन में उसका तीं फिट ती इनिच देंगे जिसा कि आप देख सकते हैं तीन फ्रेंट नंच का वाइट प्रोजेक्शन और यह हमारा ठ्रेंटलाण साथ पिट का है ठीक हैई है चलते नेक्स्ट तो दूस्तों बात करते हैं हम स्टे राइजर देंगे और यहां तक यह ट अब कर सकते बनाएं अर्ण लिल्ट्न गवार थर और यह चलोंगे यहां तक फैक्वत दोर महतe आको भया ट्याव कर सकते मैं तो यहां से यहां यहां पर चड़ते हुए पर स्सीधा इस पर आएगे हैं इस तारीके से इस तरइक एब एक दो तीन चार पंच छहिए साथ आठ नौ दस दस बाकी स्टेब हमारे इस साइड माएंगे इस तरीके से यह करते क्थे और यह हो अब यहीं पर हम एक विंडो दे देते हैं चार फिट की यहां से चार फिट की विंडो दे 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 जो कि देख सकते हैं इस तरीक से हम विंडो बना सकते हैं चलते हैं अब किछिन की विंडो इसमें हम किछिन में विंडो बनाएंगे यहां से मिड में एक पॉइंट दिया हमने मिट पॉइंट पर हम किचिन दे देए आप सेट दो फिट का एक फिट तीन इंच का तीन फिट की बिंडू देंगे मातला यहां से ट्रिम कर सकते हो यहां से आप ट्रिम कर सकते हो ठीक मैच करो से इस तरी जे आप यहां बिंडू बना सकते हो इस तरीक से हम बैड्रूम डेकोरेट कर देंगे तो आप देखते रहे लन्त अंतक वीडिो में बने रहेना ठीक है इस तरीक से आप किचिन को देख सकते हो जिसमें हमने आप kitchen को देख सकते हैं इसमें ठीक जो kitchen का साज ही आ गया और इसकी जो साज ही है हमारी kitchen की आप देख सकते हैं इसमें 14 फिट का इसमें हमने 14 फिट का kitchen दे दिया 8 वाई 14 जलते है next इस तरीकी से kitchen रीटी है हमारी 80 , 11 mm एप चलिए लोभी की बात करते हैं लॉभी में जैसे कि आप सकते हैं इसमें हमारी ougarija भhando किचिन इरिया यह यह लाओव रिया है इस पर हम इस तरीक है से रोड मार्क कर सकते हैं उक है से लुँद्री हो गई कर दिया कर दिया यह बैड्रूम ड्राइंड इस्टार्टिंग में यह आपकी किचिन हो गई यह हमारा पोर्च यह वाइट पैसेश यहां से आके आपको डॉल लॉवी में आ सकते हो यह दोना बैड्रूम और लास्ट में एक बैड्रूम इस रूम से ही अटेच है ठीक है और इसका ओपन याड्ट और डबलू सी और यह बातरूम तो चलती हम इसमें अब कॉलम प्लानिंग करते हैं जैसे कि आपको मैं स्टेप बाइस्टाप देखते हैं इसमें कॉलम प्लानिंग करते हैं ठीक है यह कॉलम है मारा इसका जो साइज है न वह 9 इंच का हमने रखा है जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें ठीक नौवाइड नौका कॉलम है चलिए तो इसको कॉपी करते हैं सी ओ एंटर यहां से ठीक एक कॉलम यहां गया हमारा और दूसरा कॉलम जो लेंगे वह इस जगह लेंगे अब यह कॉलम एक यह एक यह एक यह एक यह तिन कॉलम अब यह कॉलम हम यहां देंगे एक यहां देंगे एक यहां यह ठीक जैसे कि आप देखो यहां एक कॉलम यह हो गया और एक दोनों बैड रूम पर तीन कॉलम हो एक दो तीन ऐसे हम इसके चारों साइटों में कॉलम देंगे एक यह एक यह एक और यहां से यहां से यहां तक यह स्टेर का हमने चारों कॉलम दे दी इसके बाद मन टेंपल आ जाते लेगें हम टेम टेम्पल के दोनों साइप में कॉलम होगे इस तरीके से देख सकते और टेक है ये ye drawing room देख सकते हूँ एक दो तीन चार चार कॉलम यहां और चार कॉलम यहां और इसी तरीकेस हमने दो कॉलम, गेट मैन गेट के लिए गेट इस कॉलम को नहीं दे सकते नहीं दो 30 बैटर है, ठीक कोई दिक्कत भी नहीं से तो ये ग्राउंड फ्लोर प्लान है इसका टोटल एरिया हमारा है 904 इसका जो टोटल एरिया, चलिए टोटल एरिया निकाल लेते हम इसके यहां से क्लिक करोगे आप इसका जो टोटल एरिया है हमारा 1820 स्कारपेट देख सकते हैं आप 1820 स्कारपेट ठीक है तो यहां हम इसका टोटल एरिया ठीक तो चलिए करते हम कॉलम्म तू कॉलम मार करते कितनी डाइमिंसन इसमें यहां से हमें से याद रखो आउटर से आप कॉलम मार के मिड़ पॉइंट तक आप लोगे डाइमिंसन यह देखो 16 फीट इसकी वाद इसके लास्ट कॉर्णर से मिड़ पॉइ अब इसी तरीके से हम इस कॉलम से इस कॉलम तक हम डाइमेंशन लेंगे इसी तरीके से यहां से यहां तक यहां से यहां तक का आप डाइमेंशन कॉलम टू कॉलम मिड पॉइंट तक कॉलम टू कॉलम डाइमेंशन लेनी है आपको इस तरीके से डाइमेंशन हम लेना है हमें इसी तरीके से इसका मिट पॉइंट यहां से लेके यहां तक अब ऐसे हम यहां से यहां तक आप इसे ले सकते हों ठीक है इस ही दूसरी साइट में में मैं इसism dimension रहेगी हाप देख सकते है पुरा रेडी हो गए आपका प्लाण तो आप इस तरीके से या प्लाण करचके है और इसका पीडियभ मैं आपको क्रता हूं ctrl भी कहांब कर ओगे यहां से मैं यहां प्लाइब में जाओगे क्लिक करना और यहां से आप PDF 28 into 65 फिटो तो दोस्तों आप देख सकते हो इसमें PDF यह बनके त्यार हो गई इसको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूगा इससे यहां से आप डाउनलूट कर सकते हो इस वीडियो को और आप इसे डाउनलूट कर सकते हो